Hello defence lover, welcome to my channel defence arena zero zero seven. तो दोस्तों आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं नेपाल के एक लाइट Submachine Gun के बारे में। सो एंड तक मेरे साथ जुड़े रहना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सो स्टार्ट करते हैं।
बात करें इसके टाइप की तो ये एक लाइट Submachine Gun है। ओरिजिन की बात करें इसे वेस्ट जर्मनी ने इसे बनाया है। डिज़ाइनर की बात करें तो टिल्लो मुलर, मनफ्रेड गोहरिंग, जॉर्ज सेडल और हेलमुट ने इसे डिज़ाइन किया है और डिज़ाइन किया गया था इसे उन्नीस सौ चौंसठ से लेके उन्नीस सौ छियासठ के बीच में। बात करते हैं इसके मैन्युफैक्चरर की तो इसे हैकलर एंड कोच ने मैन्युफैक्चर किया है। अब बात करेंगे इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इसमें देखो इसके वेट की बात करें सबसे पहले तो ये कई सीरीज़ में उपलब्ध है, एम पी फाइव ए सीरीज़ और M P five S D series और एम पी फाइव के सीरीज़। तो सबसे बात पहले बात करते हैं इसके मैक्सिमम वेट की, तो ये जो M P five S D three और M P five S D six इसका हाईएस्ट वेट है, यानी कि थ्री पॉइंट फोर के जी का ये मैक्सिमम वेट है। जबकि लाइट वेट की बात करें तो एम पी फाइव के ए फाइव यह टू के जी में आती है। बात कर लेते हैं इसकी लेंथ की, तो फिक्स स्टॉक की बात करें तो इसकी लेंथ है छः सौ चौंतीस एम एम से लेके सात सौ नब्बे एम एम। और बात करें इसके फोल्डिंग स्टॉक की तो यह उपलब्ध होती है पाँच सौ पचास एम एम से लेके सात सौ एम एम तक के बीच में। अब बात कर लेते हैं इसके बैरल लेंथ की, तो इसका जो बैरल लेंथ है एम पी फाइव ए सीरीज़ का वो दो सौ पच्चीस एम एम में उपलब्ध होती है, जबकि M P five S D series की एक सौ छियालीस एम एम, जबकि T nine four two S G एक सौ चालीस एम एम में आती है, जबकि M P five K A series की जो है वो एक सौ पंद्रह एम एम की बैरल लेंथ में आती है। अब बात करेंगे इसकी बाय चौड़ाई की, तो इसकी जो चौड़ाई है वो पचास एम एम से लेकर साठ एम एम के बीच में। अब बात करेंगे इसकी हाइट की, तो इसकी जो हाइट है वो दो सौ दस से लेकर दो सौ साठ एम एम के बीच में। बात करें एम पी फाइव के कार्ट्रिज की, तो ये nine into nineteen M M Parabellum, दस एम एम ऑटो या फिर seven point six two into twenty five M M में, और इसके साथ साथ point three five seven S I G और point four zero inch S N W में उपलब्ध होती है। बात करेंगे इसके एक्शन की, तो रोलर, डिलेड ब्लो बैक और क्लोज्ड बोल्ट दोनों ही इसमें एक्शन यूज़ होते हैं। अब बात कर लेते हैं इसकी रेट ऑफ फायर की, तो एम पी फाइव एस डी आठ सौ राउंड पर मिनट फायर कर सकती है, जबकि एम पी फाइव के सीरीज की Submachine Gun है वो नौ सौ राउंड पर मिनट फायर करती है। बात कर लेते हैं इसकी मजल वेलोसिटी की, तो चार सौ metre per second M P five A series की मजल वेलोसिटी है, जबकि दो सौ पचासी metre per second M P five S D series की और तीन सौ पचहत्तर metre per second M P five K A series की Submachine Gun की होती है। अब बात कर लेते हैं इसके अफेक्टिव फायरिंग रेंज की, तो एम पी फाइव ए सीरीज़ की जो अफेक्टिव फायरिंग रेंज है वो है दो सौ मीटर, जबकि एम पी फाइव के सीरीज़ की जो अफेक्टिव फायरिंग रेंज है वो है हंड्रेड मीटर।
अब बात करेंगे हम इसके फीड सिस्टम की, तो ये 15, 30 और 40 और इसके साथ साथ 50 राउंड के डिटैचेबल बॉक्स मैग और 100 राउंड के बेटा सी मैग ड्रम मैगजीन में आती है। बात करें इसके साइड की, तो इसमें iron sight, rear rotatory drum, front hooded post, इस टाइप की इसकी साइड्स होती है। सो होप करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।